नमस्कार दोस्तों, Tuli The Vlogger में आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि पितृ मोक्ष अमावस्या के दिन विशेष उपायों से पितृ प्रसन्न रहते हैं। उसी प्रकार 25 सितंबर को सर्व पितृ अमावस्या है। आश्विन मास की अमावस्या को पितृपक्ष का समापन होता है, जिसे सर्व पितृ अमावस्या कहा जाता है। सर्व पितृ अमावस्या के दिन विशेष उपायों से पितरों को प्रसन्न कर सकते हैं। हमारे जीवन में कभी-कभी पितरों के रुष्ट हो जाने से हमारे जीवन में बहुत सारी बाधाएं, कर्ज, अशांति, सुख समृद्धि की कमी आती है। वहीं पितृपक्ष में पितरों का पूजन और तर्पण किया अगर जाता है तो पितृपक्ष में श्राद्ध कर्म से पितृ प्रसन्न होकर परिवार को आयु, सुख समृद्धि, धन, ऐश्वर्य का आशीर्वाद देते हैं। श्राद्ध कर्म से पूर्वजों की आत्मा को शांति की भी प्राप्ति होती है। इसलिए कहा जाता है कि सभी को अपने पूर्वजों का श्राद्ध कर्म अवश्य करना चाहिए। आश्विन मास की अमावस्या को पितृपक्ष का समापन होता है, जिसे सर्वपितृ अमावस्या कहा जाता है। तो 25 सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या है। आप कुछ नियमों का पालन जरूर कीजिएगा। सर्वपितृ अमावस्या के दिन विशेष उपायों से पितरों को प्रसन्न करने के साथ-साथ आप उनके आशीर्वाद की भी लाभ प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले बात जो ध्यान रखनी है, इस दिन पितृपक्ष अमावस्या पर कुछ विशेष उपाय अपनाकर आप उन्हें सबसे पहले संतुष्ट कर सकते हैं। इस दिन ज्ञात और अज्ञात पितरों का श्राद्ध किया जाता है। पितृमोक्ष अमावस्या को सर्वपितृ अमावस्या भी कहते हैं। आज जो मैं उपाय बताने वाली हूँ, इन उपायों को अगर आप उस दिन करते हैं यानी पितृ अमावस्या के दिन करते हैं तो आपको पितरों का पूरा संपूर्ण आशीर्वाद आपको तो मिलता ही है, साथ में आपके परिवार को भी मिलता है। चलिए बता देती हूँ वो पहला उपाय। पीपल के पेड़ की पूजा करना अनिवार्य होता है। सर्वपितृ अमावस्या पर पीपल के पेड़ की पूजा का विशेष महत्व है, इसलिए इस दिन सुबह जल्दी उठकर पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जरूर जलाइए। इससे भी पितृ प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हैं। तर्पण करना बहुत ही अनिवार्य होता है। मान्यताओं के अनुसार सर्वपितृ अमावस्या के दिन पितरों का तर्पण करना चाहिए। पितृपक्ष में तर्पण का बहुत महत्व है। इससे पितृ प्रसन्न रहते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। तर्पण गंगा के किनारे भी जाकर आप कर सकते हैं। इससे भी आपको संतुष्टि तो मिलती ही है, साथ में पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है।
अब एक छोटा सा और कारगर उपाय बताने वाली हूँ जिसे अपनाकर आप अपने पितरों को संपूर्ण रूप से प्रसन्न कर सकते हैं। इस दिन सुबह स्नान आदि के बाद, जल्दी उठने के बाद आप जो करना है कि आटे में थोड़ी सी शक्कर मिलाकर इसको सान ले और घर में अगर कहीं काले चींटियां घर कर गई हैं तो वहाँ पर इसकी छोटी-छोटी गोल बिंदु के आकार में बनाकर एक लोई टाइप का बनाकर आपको चींटियों के घर में डाल देना है। याद रहे ये काली चींटियों के लिए ही है, उनके घर में आपको रख देना है या फिर उनके पास आपको ये छोटे-छोटी या शक्कर से मिले आटा को आपको डाल देना है, यानी आपको सान लेना और उसके छोटा-छोटा गोला आकार बना लेना है। और आप इसी दिन इन लोइयों को भी, यानी जो छोटा-छोटा गोलाकार आपने आटा से बनाया है, इसे किसी तालाब में मछलियों को भी इस दिन खिला सकते हैं। इससे आपके पितृ बहुत खुश होते हैं, प्रसन्न होते हैं और आपको आशीर्वाद करते हैं। तो I hope आज का वीडियो आप लोगों के लिए कारगर रहा होगा, आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इस तरह के वीडियोस मैं आप लोगों तक ज़रूर लाती रहूँगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सबको मेरा प्यार भरा नमस्कार।